तो वो आपको सफेद में दिखाई दे रही है, जिसकी पढ़ाई
ये देख सकते हैं इधर akhilesh yadav जी का संबोधन चल रहा है, इधर नेताजी सो रहे हैं
लेकिन ये बीजेपी के लोग उनके भविष्य को अंधकार में डालना चाहते
देखिए, और उस तरफ akhilesh yadav जी का संबोधन।
हैं। मिली है तीन हजार प्राइमरी स्कूल ऐसे हैं जहां पर एक भी गरीब बच्चे ने दाखिला नहीं लिया, एडमिशन नहीं लिया है। तीन हजार ऐसे स्कूल हैं जिनमें कोई एडमिशन नहीं मिला,
तो आगे आगे रह के चाहिए तो कुछ आ गया। अरे महाराज एकदम भसड़ मचा दिए हैं।
कल्पना कर सकता है कि सरकारी स्कूल में बच्चे पढ़ने नहीं आ रहे हो और अगर बच्चे पढ़ भी लें तो उनके पास नौकरी नहीं है, रोजगार नहीं है।
देखिए चाचा, अरे तो अरे वो रहो
छोड़ो।
ghosi तक आया हूं, जो लोग कहते थे
तो ये झंडा बाता बा मर्द बाता।
लाख करोड़ उत्तर प्रदेश में निवेश होने जा रहा है पैसा, मुझे ये बीजेपी वाले बताएं, लखनऊ से लेकर के ghosi विधानसभा तक और ghosi विधानसभा के आखिरी बॉर्डर तक और यूपी की सीमा तक अगर कहीं एक ही कारखाना लगा हो तो बता दो हमें,
रोडावा गड़ा हो गला गड्ढा मुक्त करत रहना, देख ला ये कहानी बा।
अगर एक भी फैक्ट्री लगाई हो इन्होंने तो बता दो।
ये हो कपड़ा धइले मर्दवा लोड
ये तो कहते थे कि सैंतीस लाख करोड़ रुपए का निवेश हुआ है
akhilesh yadav जिंदाबाद।
और ghosi विधानसभा से लेकर के आखिरी बॉर्डर यूपी के अगर एक भी कहीं कारखाना इन्होंने लगाया हो तो बता दो हमें। अगर सबसे बड़ी सड़क लखनऊ से और आपके गाजीपुर तक कोई दिखाई दे रही है तो वही पूर्वांचल एक्सप्रेस दिखाई दे रहा है।
हेलो ओए, झंडा हटवाइए भैया उनका।
समाजवादियों ने बनाया होता तो आपको कहीं झटका नहीं लगता। इन्होंने बनाया लेकिन उसको पूर्वांचल का सड़क होती जो पूर्वांचल को विकास
अब हमारा ले लीजिए बस, इधर आइए।
एकदम एकदम आगे,
चलिए
लेकिन वही
आगे मंच मंच के सामने जहाँ अखिलेश
चलिए
अगर मंडी बनी होती हमारे किसानों की पैदावार को हम लोग कीमत दे सकते।
भैया थोड़ा हाथ हटाइएगा। चले हेलो किनारे होइए।
कोई मंडी नहीं बनी।
चले
अगर मंडी बनी होती तो हमारे किसान को कीमत
एक्सक्यूज मी। चलिए चले, आप देख सकते हैं इस वक्त ghosi विधानसभा में यहाँ की जनता को संबोधित कर रहे हैं। सामने देखिए akhilesh yadav जी हैं जो इस वक्त जनता को संबोधित कर रहे हैं। यहाँ के युवा यहाँ के युवा जो है उत्साहित हैं उनके संबोधन को सुनकर। आप देखिए लोग अपने अपने तरीके से अपनी अपनी बात को रखने की कोशिश, कोई बैनर दिखाकर अपनी बात रखने की कोशिश कर रहा तो कोई हाथ हिलाकर अपनी बात को रखने की कोशिश कर रहा है। आप देखिए वो तस्वीरें दिखाइए इस तरफ जहां akhilesh yadav जी यहाँ की जनता को संबोधित कर रहे हैं। बिल्कुल मैं अपने करीब से आपको तस्वीरें दिखाने की कोशिश कर रहा हूं और लगातार यहाँ के लोग इस बात को लेकर उत्साहित हैं कि आज उनके बीच में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav जी पहुंचे हैं और यहाँ ghosi की जनता को संबोधित करने का काम कर रहे हैं। ठीक उनके बगल में आप जिन्हें देख रहे हो ghosi विधानसभा से विधायक पद के दावेदार सुधाकर सिंह जी हैं और जिनके लिए आज समर्थन मांगने की कोशिश akhilesh yadav जी के द्वारा देख सकते हैं। जोरदार नारे के बता रहे हैं कि कितना उत्साह है लोगों में akhilesh yadav जी के आने पर। और सीधी तस्वीरें लगातार मैं आपको ग्राउंड जीरो से पहुंचाने की कोशिश सुबह से ही कर रहा हूं। क्या क्या बात है, उत्तर प्रदेश विद्युत आउटसोर्स मजदूर संघ मजदूरों का शोषण बंद हो।
तीन हजार मजदूर निकाले गए।
आप देखिए मेरे सामने पोस्टर है और ये भाई साहब इस पोस्टर को लेकर और akhilesh yadav जी के सामने ठीक सामने इसको पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। फिलहाल यहाँ एक जनसभा को संबोधित कर रहे हैं। क्या क्या बात है?
आशीष कुमार पांडे, महामंत्री, उत्तर प्रदेश आउटसोर्स विद्युत मजदूर संघ।
हाँ, क्या हो गया?
मार्च माह में हम लोग आंदोलन किए थे अपने वेतन को लेकर, जिसके उपलक्ष्य में ऊर्जा मंत्री महोदय और उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा तीन हजार मजदूरों को बाहर कर सोलह से उन्नीस हजार मजदूरों को और बाहर करने की तैयारी चल रही है।
हाँ, हम्म
इस समय जब भी इनसे पूछा जाता है सर बहाली कब होगी, तो कहते हैं कि हमने तो आपको मना किया था कि
हम्म ये पोस्टर ये पोस्टर लेकर आप यहाँ क्या क्यों दिखा रहे हैं? सरकार से नहीं कहे आप?
क्योंकि ये युवाओं के नेता हैं, मजदूरों के मसीहा हैं।
हाँ, हाँ, हम्म
कभी भी इनके राज में या नेता मुलायम जी के राज में किसी भी मजदूर का शोषण नहीं हुआ है, किसी भी मजदूर को बाहर नहीं किया गया।
हम्म हम्म
आज बीस हजार परिवारों की बात है, बीस हजार परिवार मतलब लाख परिवार।
हम्म हम्म तो क्या लगता है इस, इस इसको दिखाने से आपकी बात वहां तक पहुंच पाएगी?
हम भरोसा है हमको अपने नेता पे कि वो हमारी आवाज़ आज यहाँ से उठाएंगे और हमें न्याय दिलाएंगे।
हम्म बिल्कुल, इस उम्मीद के साथ। क्या नाम है?
आशीष कुमार पांडे।
ये आशीष कुमार पांडे जी हैं। आप देखिए इनके हाथ में उत्तर प्रदेश विद्युत आउटसोर्स मजदूर संघ मजदूरों का शोषण बंद हो कर एक छोटा सा बैनर लेकर, और देखिए मेरे सामने ठीक सामने उन्हीं के सामने बिल्कुल खड़े हुए हैं akhilesh yadav जी के ठीक सामने, और इनको ऐसा लग रहा है कि अगर उनकी नज़रें इस पर पड़े तो हो सकता है इन लोगों को न्याय मिले। फिलहाल यहाँ एक चुनावी चौपाल को संबोधित कर रहे हैं यहाँ के लोगों को, ghosi विधानसभा के लोगों को। उनके बगल में सुधाकर सिंह जो यहाँ के विधायक पद के दावेदार हैं, वो तस्वीरें मैं सीधे तौर पर आपको पहुँचाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप देखिए यहाँ पर उनका संबोधन चल रहा है। यहाँ के युवा लगभग उत्साहित हैं इस बात को लेकर कि आज उनके बीच में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav हैं और बिल्कुल ठीक सामने उनके ये अभिभाषण वो सुन पा रहे हैं। और तमाम लोग, जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि लोग अपने अपने माध्यम से अपनी बात को वहाँ तक पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ लोग पोस्टर बैनर के साथ उनके सामने खड़े हुए हैं तो कुछ लोग अपनी अपनी तेज़ आवाज़ से अपनी बातों को वहाँ पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। फिलहाल यहाँ ghosi में जो चुनाव है, उपचुनाव है, उसको लेकर आज यहाँ इनका आगमन हुआ है और बगल में सुधाकर सिंह हैं और उनकी इस जनसभा को संबोधित करने का काम कर रहे हैं। आप वो तस्वीरें सीधे तौर पर देख रहे हैं। मैं आपको सीधे तौर पर स्क्रीन आपकी स्क्रीन पर पहुँचाने की कोशिश कर रहा हूँ।
लागी।
ये देखिए, पहुँचाने की कोशिश लोगों की। ये देखिए, ये लोग अपने अपने पोस्टर उठाकर उन तक अपनी बात को पहुंचाने की कोशिश इस भीड़ में कर रहे हैं। आप ये देखिए, और सामने बिल्कुल akhilesh yadav जी हैं और वहां पर अपनी इस बात को पहुंचाने की कोशिश ये देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश विद्युत आउटसोर्स मजदूर संघ आवाज़ दो हम एक हैं कि लोग यहाँ अपनी बात को akhilesh yadav तक पहुंचाने की कोशिश।
अरे भैया नीचे करा हो गयल गयल
क्लोजअप क्लोजअप, बाहर निकलते हुए क्लोजअप। चलें चलें।
हाँ? अरे भाई माने बात चल लेकिन बात उठ जाई हुआ बहुत।
हर पल पल की अपडेट आप तक मैं पहुंचाने की लगातार कोशिश कर रहा था सीधा मंच के पास से। और संबोधन akhilesh yadav जी का चल रहा है। यहाँ जो ghosi की जनता है उसे संबोधित करने का काम कर रहे हैं आज समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav.
तो बताइए हमारे बुनकर भाइयों के लिए वो इंतजाम क्यों नहीं है?
और पीछे तस्वीरें देखिए, वहां पर उनका संबोधन चल रहा है। इस तरफ यहाँ की जनता, और इधर आ जाइए थोड़ा सा, इधर इस तरफ तस्वीरें, थोड़ा एक तस्वीर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ।
हम अपने बुनकर भाइयों से कह करके जा रहे हैं कि बाईस में अगर सरकार बन गई होती तो जहां हम लोग किसान को सुविधा देने जा रहे थे, नौजवान को नौकरी रोजगार देने जा रहे थे, वहीं बुनकर भाइयों के लिए भी विशेष सुविधाएं देने जा रहे थे।
देखिए कैसे अपनी बातों को उन तक पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। ये देखिए, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती आरक्षण घोटाले में न्याय नहीं मिला पिछड़े और दलितों को योगी सरकार में। तो योगी सरकार से अपनी बात को रखने की कोशिश।
आने वाले समय में जब भी समाजवादियों को मौका मिलेगा, हम अपने बुनकर भाइयों के लिए विशेष सुविधा देने का काम करेंगे, जिससे उनके घर परिवार में भी खुशहाली आ सके।
और ये तस्वीरें दिखाइए, यहाँ से लेकर अपनी बात को सीधा akhilesh yadav तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ के युवा। और यहाँ एक चुनावी जनसभा को संबोधित कर रहे हैं akhilesh yadav, और उनके सामने वो तमाम जो उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती आरक्षण घोटाले को लेकर अपना पोस्टर ऊपर उठाकर खड़े किए हैं और तमाम युवा हैं।
ये मैं देख रहा हूं और पेंशन स्कीम वाले लोग आए हैं।
आप देखिए यहाँ से सामने देखिए किस तरीके से, देखिए पेंशन स्कीम की भी बात
ये भी समाजवादियों का मुद्दा था। समाजवादियों की मदद करें, जितनी आप जल्दी मदद करेंगे ओ पी एस उतने ही जल्दी लागू हो जाएगी।
अभी जो है akhilesh yadav ने की है।
ये हमारे।